मनी लॉंडरिंग मामले में जेल में मन निलंबित आईएस अधिकारी पूजा सिंखल 14 दिनों की नाएक इरासत पूरी होने के बाद वीडियो कॉंफरेंसिक के माध्यम से अदालत में पेश किया गया इडि के विशेस नाएधिश प्रभात कुमार शर्मा की अदालत ने उन्हें पेशी की गई अगली पेशी 22 जुन को होगी निलंबित आईएस पूजा सिंखल के अलावा उनके सिय सुमन कुमार की भी पेश ही हुई 25 मई से पूजा सिंखल और 20 मई से सुमन कुमार जेल में बंध है पूजा सिंखल से एडि की टीम ने 14 दिनों तक लाता पूच्टाच की थी महीं सुमन कुमार से 13 दिनों तक पूच्टाच की गई एडी की तरफ से मामले में छे में इससे लगातार कारवाई की जा रही है पूजा सिंगल के तरफ से कहा गया वह बोली कि सर हमारा जो इडी में जो इलाज चला था उसकी प्रिस्टर की कौपी हमको चाहिए थी यहां डॉक्टर खोज रहे तो जड़ सहाब ने कहा कि ठीक है यह मुझे आदेश हुआ कि आप यहां जमा करवा दीजे मैं इसे जेल में भेज दोगा तो यह भेज दिया जाएगा दिव कोर्स में इसा कुछ पूछा भी नहीं गया ना वह बताई कि जेल में किस तरह की दिक्कत है ऐसा को था इंट्रोगेशन का जो यह इडी कस्टरी में थी लगभख पूरा है इसलिए कोई सवाल ही नहीं उतता है वो फिर अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले